सो हाई गाईस वेलकम बैक आज हम लोग वेब डेवलोप्पेंट फॉर इंटरमीडियेट का लेक्चर नमबर टू स्टार्ट करने वाले हैं तो प्रिविएस लेक्चर में हम लोग ने कुछ द्रॉप दॉन के बारे में पढ़ा था तो चलिए हम लोग वहां से ही कंटिन्यू करते हैं तो मैं फट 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 ले चलता हूं आपको अपने लैप्टॉप स्क्रीन पर सो लेट्स स्टार्ट है तो यहां पर हम लोग का वेब डिवलोप्पेंट फॉर बिगनर हमारा कंप्ल तो चलिए प्रीविएस वीडियो में हम लोग ने जैसे देखा था कि हम लोग कुछ गैलरी बगारा का देखेते हैं ड्रॉप दाउन देखेते हैं गैलरी कैसे बनता है वह सारा कुछ देख चुके थे तो आज हम लोग बेसिकली डिरेक्ली फॉर्म को देखेंगे कि CSS फॉर इडिक्टर पर आड़ कर ओपिन कर लिया कि उसके बाद हम लोग डिरेक्ली क्या करते हैं कि यहां पर आकर के एक बार रन कर लेते हैं ठीक है देख लेते हैं कि कैसा अपना कि पेज यह जो इंडेक्ट.html पेज है वो कैसा दिख रहा है एक्च्वली ठीक है तो प्रिवेस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसा बनाएते हैं अभी हम लोग आज क्या देखते हैं कि CSS फॉर्म कैसे बनता है तो डिलेक्टली हम लोग इस इन सारे चीज़ को क्या कमेंट कर लेंगे और उसके बाद क्या है कि आगे का वर्क हम लोग करेंगे तो हम लो अगर देखें तो प्रिवेस वीडियो में भी काफी कुछ हम फॉर्म के बार हैं बता दिये थे जब हम इस्टीमल पढ़ा रहे थे तो तो यहां पर फॉर्म पर जैसा एपलाई करेंगे उससाब से हमारा यहां पर क्या होगा कि अट्रेक्टिव दिखेगा इसे अप्लाई जितना करेंगे उतना अट्रेक्टिव अच्छा दिखेगा जैसे यहां पर इस्टाइलिंग इंपुट का है तो यहां पर हम लोग कुछ वीट लेते हैं वीट अगर हम लोगों क्या यूज करते हैं उसका चौड़ाई हम लोगों 100% रखना है या 50% रखना है या फिर कुछ नंबर रहे तो हमारे क्या होगा कि हम जब भी अल्फबेटिक कुछ भी डालेंगे तो वह हमारा नहीं इंपुट होगा और क्या होगा कि जब हम लोग नंबर डालेंगे तब हम लोग वहां पर कुछ इंपुट कर पाएंगे तो चलिए आज यही सारा कुछ हम लोग देखत अगर होल्ट पर किसका कॉल है उजालत है अगर थीक है तो यहां पर हम लोग ऐसा कुछ फॉर्म देख रहे हैं तो देख लेते हैं यहां से एक्जाम्पल और फिर ऐसा ही कुछ कुछ हम लोग यहां फिर इससे अच्छा कुछ बनाने का कोशिश करते हैं तो सबसे पहले हम लोग अपने आजाते हैं इंडेक्स.html पर यहां पर कुछ हम लोग पहले ले लेते हैं ठीक है यूज कर लिए और हम लोग कुछ रेइस्ट्रेशन फॉर्म बनाने का यहां पर ठीक है ठीक है और ही जी करके मैं कुछ यहां पर इस्टेशन का शॉर्ट नेम ले करके क्लास बना दिया हूं इसके अंदर हम लोग हेडिंग को अगर हम लोग पहले एफेक्ट करते हैं अगर css से तो हम लोग सबसे पहले यहां पर क्या करेंगे टेक्स इंटर कर लेते हैं एक उसके वाद हम लो खुछ फॉंट में इंक्रीज़ करना चाहेंगे तो यहां पर हम लोग कुछ 25 25px यूज़ कर लेते हैं 25px उसके वाद हम लोग क्या करते हैं कि उसका कुछ color रख देते हैं तो color हम लोग को कुछ रही है ऐसा ब्राउन ले लेते हैं आज़र के देख लेते हम लोग क्या चाहिए हम लोगो टेक्स्ट अलाइन सेंटर नहीं हुए है कि ठीक है टेक्स्ट अलेन सेंटर बगदा अभी हम लोग क्या करते हैं तो मार्जिंग टॉप हम लोग 25px का अप्लाई कर देते हैं इस गूप पर तो यह देख ठीक है अभी हमारे कुछ ऐसा देख रहा है इसके व होरिजॉंटल लाइन मेरे को मिल जाएगा ठीक है और से पहले हम एक क्या करेंगे कि मार्जिंग बॉर्टम भी यहां पर यूज कर लेंगे तो मार्जिंग बॉर्टम हम लोग कुछ कि फिफिटिंटी एक्स का यूज करना चाहे है और साहिए अब हम लोग में करते हैं कि चलो फॉर्म को बनाना कहिए तो जैसे हम लोग इसके पास आते हैं तो हम लोग सबसे फार्ले फॉर्म अगर आप लोग उपला चुके हैं पहले ही ठीक है अगर जो अभी इस वीडियो तो जाकर पहले वीडियो को चेक आउट कर लिए उसके बाद यहां से कंटीनी कीजिए ठीक है तो फॉर्म में आप लोगो पहले बता चुका था कि हम इसा जो भी फॉर्म बनाएं तो हम लोग फॉर्म के अंदर टैक के अंदर ले लेते हैं उसके बाद हम लोग क्या करते हैं क क्यों ले रहा है कि हमारा वह क्या है कि विद्ध को पूरा पूरा यह कर रहा है और फिर कुछ बैक्ग्राउंड भी इसाब सही डाल रहा है तो चलिए वैसा ही कुछ करते हैं यहां पर हम लोग पहले इस सारे चीज़ों को एक डिफ के अंदर डालेते हैं जिससे हम लोग क्लास कुछ हम लोग के एफ अर्षार मिर्प व और गवाग यहां पर यहां पर डाला हूं तो इसके और सेफ कर लेते हैं औराकर कि हांपर देख लेते हमारा क्या 5 अभी हमारा लेबल शिस्फ शो ओ रहा है अब हम मित आग gráfic्राउंट 還是 के अंदर कुछ हम लोग ऐसाफ डलत चब दालते हैं कुछ को ऑचसा नीए मात है कि थोड़ा से और चैनल साइट अगर की कि देख लेते हैं तूर तो ठीक है ऐसा मुझा आभी देख रहे हैं कि इसका एक हम लोग विट्ट अप्लाई कर दें और वी लोग क्या करते हैं हम लोग कुछ आइप ना डालते हैं कि विद्ध 50 पर सेंट लेके देखते हैं साहिए 50 पर सेंट पर आगे हमारा अभी हम लोग क्या करते हैं इसको कि कुछ सेंटर में करने के लिए यहां पर हम लोग कुछ without css कुछ यूज कर लेंगे तो भी हो सकता है है ठीक है हो गया अभी हमनोंकाी क्या है कि इहां पर ने यहां पर इस सबस्क्राइब पर तो इसका मैं क्या करते हैं क्योंकि इसके अंदर जो भी content वेगर सारा कुछ रहेगा उस से इंटर हो जाएगा इस से इंटर से ठीक है तो अभी इसको ऐसा ही रहने देते हैं और इसका कुछ background की अटाओ इसको भी अटाओ ठीक है पहले हम लोग फॉर्म बना लेते हैं उसके बाद हम लोग कुछ styling करना र कुछ टाइप रहता है जैसे कि टेक्स्ट नंबर पासवर्ड इमेल ऐसा से कुछ हमारा यह रहता है तो वह उन सारे चीज़ों को मैं यूज करके यहां पर देख ला दूंग आप लोग कि वह अच्छली में वक कैसा करता है तो सबसे पहले मैं ऐसा कुछ ले लेता हूं यह तो यहां पर हम एक यूज कर लिया है तो सिंपली क्या होगा कि लाइन प्रेकर करके हम लोग नेक्स प्लाइन में आ गए ठीक है उसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि अधिक है तो हम लोग अभी क्या है कि एक CSS बना लेंगे लेबल के लिए और हम लोग सारे को उसी पर अप्लाइब करेंगे अगर पहले देख भी लेता है क्योंकि हम लोग प्रीवेस पर लेटें तो यहां पर कोई लेबल तो है नहीं न अच्छा है ठीक है तो इसको हम करेंगे अभी लेबल पर हम लोग क्या करते है कि इसका थोड़ा टेक्स को साइज दे लेते हैं कुछ तो फॉंट साइज हमारा हो जाएगा यहां पर अप्लाइए और फॉंट साइज हम करना चाहिए इसको एट्टीम पीएग्स का अधिक है हो गया और थोड़ा बाड़ा करना है तो यहां पर 25px यूज कर सकते हैं कि अब हम लोग वैसे ही एक लेबल के लिए इंपूट के लिए बना लेंगे और देख लेता है कि हमारा कुछ यहां पर बनावा नहीं है इंपूट तो नहीं है तो अभी हम लोग इसको ब है रिटे कर लेंगे जैदा भी हम लोग लेबल एंपूट यूज चुरेंगे तो इस पे लोग सिंप्ली क्या करते हैं कि हम लोग कुछ हाइट अप्लाई नहीं न sow 11 कि यूज कर लेते हैं अन्रप 50px देख लेटे हैं ज्यादर हो रहा हागा ठीक है तो by default में हम लोग का 15px यहां पर है तो इसको और थोड़ा ज्यादा लेते हैं तो इसको भी चलो कर देते हैं 25px साहिए और इसका कुछ हम लोग 20 भी रख देते हैं तो width के लिए simply हम लोग क्या करेंगे कि 150px width करके देख लेते हैं ठीक है और ज्यादध अपने को चाहिए तो 200px कर लेते हैं ठीक है अपनी इसाब से हम लोग जैसा फॉर्म चाहिए होगा उससे साब से हम लोग यहां पर changes करेंगे अभी हम लोग में simply क्यारते क्या है कि हम लोग को एक यह फॉर्म हम यहां पर ढल दे रहे और इसमें क्या कर रहें किछ यहां पर एसा यूजप करके इस इसको उसेंटर में कर दिया हो ठीक है और जतना कर थोड़ा यूज़ेंगे तो इसको कि कुछ 550 रट करके कि हो आलाट साहिये है तो अभी इम लोग जैसे इसको देखते हैं अगर तो अपने जिसे नेम वह यहां पे हो गया आपना ठीक है उसके बाद हमारा क्या है नेम को थोड़ा सा हम लेबल को थोड़ा ज्यादा बड़ा लग रहे है तो इसको थोड़ा कम कर देंगे 20px रख लेते हैं कि है अब हम लोग थोड़ा मार्चिंग टॉप भी अप्लाई कर देते हैं तो डार्टली यहीं पर आते हैं और यहां पर आप्लाई कर दिया और कुछ 50px एक्प्लाई कर लेते हैं कि इसके बार हम लोग क्या करते हैं कि सेम हम लोग जैसे अगर कोई रिश्टेशन फॉर्म ले रहें तो रिश्टेशन फॉर्म में बेसिकली हम लोग चाहिए क्या कि भाई जब भी यहां पर नेम आए ठीक है उसी साब से हमारा क्या रहे इमेल आइडी रहे फोन नमबर रहे एड्रेस रहे ठीक है तो इसी साब से हम लोग क्या है कि यहां पर सारे पर हम ऐसे कॉपी पेश्ट कर दिया यहां पर बस चेंजेस कर देंगे इमेल मोबाइल नमबर तो एड्रेस में आप लोग पाता होगा कि हम लोग यहां प इन पुट टैक करते हैं आएक यहां पर मे पडंक और यहांपoure और इसके अंदर र्वर ऐसा और बना लेते हैं क्टिक है 기 Wii लास का नाम कुछ ऐसा दे दिया है अम लोग टेक्स अरिया और आकर के पहले हम लोग अपने रिजल्ट देख लेती हैं यहां पर यहां पर नेम है इस लेबल के बाद हम मेरे को बीयर चाहिए इसके बाद भी आर ठीक है यह देखें अभी हम लोग क्या है कि इसके अंदर थोड़ा सा Css apply करेंगे क्योंकि यह सारा कुछ तो हम इससाब से किये हैं उससाब से यहां पर show हो गया अभी अपने कुछ चाहिए अगर Css तो कि यहां पर simply क्या करते हैं कि हम लोग यहां पर बना लिया text area से class और यह इसका कुछ हम लोग विथ रख देंगे तो विथ थोड़ा हम लोग ज्यादा रखेंगे क्योंकि अगर विथ इसका देखा जाए तो हम लोग 250 Px रखेंगे तो इसका वहुझा हम लोग वैसा ही कुछ रख देंगे जिससे हमारा क्या हो कि बराबर में आजए ठीक है आगे हाइट हम लोग यूज़ कर लेते हैं इसका और हाइट कुछ हम लोग इसको यूज़ कर लेते हैं 500 यूज़ करके देख लेते हैं ज्यादा हो रहा है और थ्री हंड्रेट यूज़ कर लेते हैं सब्सक्राइब कर देंगे तो हमारा हो जाएगा तो यहां पर आकर के डिर्टी मार्जिंग टॉप अप्लाई कर लेंगे मार्जिन टॉप अप्लाई करके हम लोग यहां पर कुछ 25 पी एक्स का मार्जिंग सारे लेवल को उपर रखना चाते हैं तो इधर आकर कि इसको सेफ किया और इधर आकर के देख लेते हैं अच्छा तो नहीं कुछ हुआ तो कुई कोई दिकत नहीं है यहां पर इसको हटा करक करते हैं कि इंपुट मगर यहां पर जबाएगा तो हमारा बॉटम हो जागा है अल्राइट है कि हो गया अभी हम लोग का फॉर्म कुछ ऐसा देख रहा है ठीक है अभी हम लोग क्या है कि इधर उपर से अपने कुछ बिया डाले थे हैं और राइट कि दर है मार्जिंग एक्वाला मारे करेक Link कुछ देते हैं ह। इसको हमकर करते हैं इसको ऑफे और इसके बादम लोग कुछ के इसके बाद कुछ सोच रहे हैं कि नीचे में बटन डाल दे तो बटन भी बेसिकलिंग्दू कि यहीं और यहां पर क्लास बना लेते हैं और इसकाल कुछ बटन का शॉट फॉर्म बीटी एंगे और इधर आकर के बीटीन में कुछ कि हैक्लाई कर लेंगे साथ चाहिएं कि वीट हम लोग यूज कर लेते हैं और हमसे क्या होगा हमारा पूरा उपडिस क 획का वो स्पर से आइगा यहां hai कर को तो वाइट कि ऑल्राइट फिर उसके बाद हम लोग कर दें बैक्गरॉंड करको कुछ यलो अब उसके बाद हम लोग क्या कर देते हैं बॉडर रेडियस कर लेते हैं ठीक है यह सारे चीज को हम पहले भी एक बार करते रहें सिर्फ अभी और पहले भी मैं पढ़ा चुका हूं ठीक है तो बटन हमारे कुछ ऐसा दिख रहा है तो ऐसा हम लोग ऐसा दिख रहा है क्योंकि हम लोग इसके अंदर कुछ पैडिंग कर देते हैं और पैडिंग हम लोग कुछ 15px अप्लाइग करके देख लेते हैं तो आज के वीडियो में इतना ही और हम लोग यहां पर कुछ फॉर्म बनाने का सीखे हैं ठीक है तो ऐसा ही हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं और अगर हमारे यह वीडियो आप लोग को हिल्फुल लगता है तो प्लीज लाइक इस व